तो कुछ दिन पहले ना मैंने जलेबी बनाई थी और पता है यार इसकी chashni तो बचनी थी, तो अब मुझे लगा कि यार क्या किया जाए। अब chashni इतनी ज़्यादा भी नहीं बची थी कि कुछ और बनाया जाता, कम बची थी तो मैंने कहा हल्के फुल्के तरीके से निपटा दिया जाए। लेकिन मुझे आप लोग कमेंट्स में बताओ भाई कि आप लोग क्या करते हो जब आपकी chashni bach जाती है तो आप लोग करते क्या हो उसका। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है ना, क्योंकि आजकल ना यार पता नहीं जब से फेस्टिवल शुरू हुए हैं ना, इतनी मिठाई खा रही हूँ मैं, इतनी मिठाई खा रही हूँ और अभी भी मुझे मीठा खाने का मन कर रहा है। तो इसलिए मैंने ना यहाँ पे जो ब्रेड है ना, आटा वाली ब्रेड ली है और उसको ना बस दो कट मार के ना अलग कर लिया है। अब दो कट मारने से ऐसा हुआ है ना कि ये चौगुनी हो गई है, चार पीसेस बनकर तैयार हो गए हैं। इसके ऊपर मैंने हल्का हल्का बटर लगा दिया है और बस मैं इसे ट्रे के ऊपर लगा दूंगी, क्योंकि मैं ना इसे डीप फ्राई करना बिल्कुल नहीं चाह रही हूँ घी में या फिर तेल में, क्योंकि बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएगा और ना ये ब्रेड पूरा एब्जॉर्ब कर लेगी। तो इस चक्कर में मैंने दोनों ट्रे में लगा दिया है। और अब मैं क्या करूँगी, agaro की Regency air fryer में इन दोनों ट्रेस को लगा दूँगी और इसके बाद ना अब मैं इसे एयर फ्राई होने का मौका दूंगी, क्योंकि पता है इसमें ना ऐसा होता है कि जैसा हम बिल्कुल क्रिस्पी करना चाहते हैं वो बिल्कुल वैसा हूबहू क्रिस्पी हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे 200 डिग्री पे कम से कम 10 मिनट के लिए रखा है और आप बीच-बीच में चेक भी करते रहें, लगे कि बहुत ज़्यादा हो रहा है तो आप कम भी कर सकते हो टेम्परेचर, और आप पाओगे कि भाई ये क्या गजब क्रिस्पी बनकर तैयार हुई है और हमने अपने पेट में कुछ बटर या ऑयल जाने से बचा लिया है।
हम यहाँ पे
एक काम और भी कर सकते थे कि airfryer बंद करके भी इसे कुछ देर रखे रहने दे सकते थे, लेकिन यार ऑलरेडी ये बहुत क्रिस्पी हो गई है तो अब इसे निकाल लिया जाए और chashni को भी ठीक कर लिया जाए। तो chashni में ना मैंने हल्का सा पानी मिलाया है और इसको फिर से हल्का सा एक बॉयल आने दिया है। जब बॉईल आ गई है उसके बाद जो ये पीसेस हैं ब्रेड के जो बहुत क्रिस्पी हो चुके हैं उसे मैंने यहाँ डालना शुरू किया है और डालकर डुबो कर पलट कर ऐसे करने के बाद ना हर एक पीस को मैंने निकाल लिया है। आपको ऐसे ही बार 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 करना है और इससे क्या होगा कि कुछ हद तक आप बहुत ही मज़ेदार वाले जो shahi toast होते हैं वो बनाकर तैयार कर पाएंगे। तो इस तरीके से मैंने सारे के सारे टोस्ट ऐसे कर लिए हैं और मैं सोच रही थी कि इस बार chashni बिल्कुल भी नहीं बचनी चाहिए। मैंने ऐसा बनाया है इसको, ऐसी chashni डाली है कि बस ये सारी chashni जितनी भी है ना इन ब्रेड ने पी ली है और ये chashni अब नहीं बचने वाली। <laughs> तो ये बनकर तैयार है और मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितना क्रिस्पी है। तो ये रहा हमारा एक पीस और मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ, देखो कितनी फटाक से टूटा है और ये मज़ेदार है।